हिरनमंगरी थाना पुलिस ने अवेज रूप से देशी पिस्टल लेकर कार में गूमते हुए दो बनमासों को गिरफतार किया है थाना अधिकारी राम सुमेर मिना ने बताया कि गस्त के दोरान मुख्वीर से सूचना मिली कि मनवा खेडा जामर कोटा रोड पर डॉक्टर रेयार चोधरी का बोर्ड लगा है उसके सामने वाली रोंग साइड में एक कार वर्ना खड़ी है जिसमें दो व्यक्ति बेटे हैं और किसी वारदात को अंजाम देने की योजना बना रहे हैं जिस पर पुलिस ने दोनों व्यक्तियों को पकड़ कर पुस्ताच की तो उन्होंने अपना नाम लोकेश दांगी और जेठा पूरी तुर्फ जीतू बताया उनसे तलासी के दोरान एक देशी पिश्टल मिली जिस पर यूएस से लिखावा था पुस्ताच में उन्होंने इस पिश्टल को छेवईने पहले खरीदना स्विकार किया जिस पर पुलिस अनुसंधान कर रही है इस कारवाई के दोरान करन सिंग, हेड कॉंस्टेबल देवेंदर सिंग, रामजिलाल मीना, किरन, मुकेश, हर्श्वर्दन और साइवर सेल से लोकेश रायकवाल की भूमी का महत्पुन रही